यहाँ पर आप देख लीजिएगा, ये है मोबीक्विक एप्लीकेशन का स्पेंड now pay later, जिसको हम zip pay later के नाम से जानते हैं। और इसकी यहाँ पर हम लिमिट की बात करें तो तीस हज़ार की लिमिट है। और दोस्तों जब हम इसको एक्टिवेट करेंगे तो डिपेंड करेगा कि हमारा जो सिबिल स्कोर है वो कैसा है, और फिर सिबिल स्कोर के ही रिकॉर्ड हमको यहाँ पर जो है zip pay later में हमको लिमिट देखने को मिलेगी। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर तीस हज़ार दिखाई दे रहा है तो तीस हज़ार आपको मिल जाएगी, आपको एक हज़ार रुपये भी मिल सकती है, पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, डिपेंड करेगा कि आपका क्रेडिट हिस्ट्री कैसा है, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पर एक डाउट क्लियर करना चाहता हूँ इस वीडियो में। देखो, अगर हम क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए मुझे दस हज़ार रुपये की लिमिट मिली है और मैंने इसको यूज कर लिया, ठीक है, मान लो कर लिया, ठीक है। अब अगर हम इस पेमेंट को टाइम पे पे नहीं करते हैं तो हमारे साथ क्या होगा, ठीक है, इसके बारे में बताऊंगा। और अगर हम इसका पैसा देना ही नहीं चाहते हैं तो हमारे साथ क्या होगा, तो सब कुछ डिटेल में कवर करेंगे। तो सबसे पहली बात, अगर हम इसका पैसा लेट देते हैं तो क्या होगा। तो चलिए यहाँ पर हम टर्म्स एंड कंडीशन पर क्लिक कर देते हैं। और क्लिक करने के बाद सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि अगर हम लेट होते हैं पैसा देने में तो हमारे साथ क्या होगा। तो यहाँ पर आप देख लीजिएगा, अगर आपने zip pay later में से सौ रुपये से लगा करके दो सौ रुपये यूज किए हैं और आप लेट हो गए चुकाने में, तो आपको यहाँ पर पचास रुपये का फ़ाइन लगाया जाएगा, ठीक है, वो एक दिन का, ठीक है। और अगर आप दो सौ पचास से लगा करके पाँच सौ तक स्पेंड करते हैं तो आपको पचास रुपये का फ़ाइन लगाया जाएगा। कुल मिलाकर के दोस्तों सौ रुपये से लगा करके पाँच सौ रुपये तक में आपको पचास रुपये का फ़ाइन लगता है, ठीक है। इसके ऊपर अगर आप पाँच सौ से हज़ार रुपये यूज करते हैं और अगर आप लेट कर देते हैं तो आपको यहाँ पर सौ रुपये का फ़ाइन लगेगा और एक हज़ार से दो हज़ार के बीच में दो सौ रुपये का, और दो हज़ार रुपये से लगा करके पच्चीस रुपये तक में दो सौ का, और यहाँ पर पच्चीस सौ से तो चौंतीस सौ, पैंतीस सौ के आसपास में तीन सौ का। इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि पच्चीस सौ रुपये से लगा करके चौंतीस पैंतीस सौ रुपये तक अगर आप स्पेंड करते हो और लेट कर देते हो तो यहाँ पर तीन सौ रुपये तो आप आपको फ़ाइन देना होगा। उसी के साथ दोस्तों आपको दो परसेंट का इंटरेस्ट ब्याज भी देना होगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ की अमाउंट जो भी यूज करेंगे आपको सभी पे फ़ाइन लगेगा, यानी कि लेट पेनाल्टी चार्ज लगेगी और इसके साथ दो परसेंट की पेनाल्टी चार्ज भी लगाई जाएगी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये तो पता चल गया होगा कि लेट पेमेंट करने से हमारे साथ क्या होता है, ठीक है। तो बस अब इसके बारे में दोबारा मत पूछिएगा कि अगर हम लेट पेमेंट करेंगे तो हमारे साथ क्या होगा।
मैंने आपको बता दिया। अब चलिए दूसरे नंबर की ओर, जिसमें मैंने बताया था कि अगर हम इसका बिल देना ही नहीं चाहें तो क्या होगा। तो देखो भाई, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आपका ओवरड्यू जाएगा, जिसका आपको लेट पेनल्टी चार्ज एंड वहाँ पर आपको सूद समेत जितना भी आपका इंटरेस्ट बनता होगा सब कुछ वहाँ पर दिखाया जाएगा और आपका जो zip pay later है उसको होल्ड कर दिया जाएगा, ठीक है। और दोस्तों आपके पास में कंप्यूटराइज कॉल आएंगे एक दो बार, उसके बाद दोस्तों आपके पास में कंपनी के फ़ोन आएंगे और आपसे बोलेंगे कि सर आप पेमेंट क्यों नहीं करते, क्या प्रॉब्लम्स है, तो आप उनसे बात कर सकते हो, कोई इशू नहीं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। यहाँ पर मैं एक बात आपको बता दूं कि आपके जितने भी रिश्तेदार हैं उनके पास में कॉल कभी नहीं जाएगी, ठीक है। ये थोड़ा सा इसका अच्छा है रीज़न कि आपके रिश्तेदारों को, आपके फ्रेंडों को कांटेक्ट नहीं करेंगे ये लोग, ये सिर्फ आपको ही कांटेक्ट करेंगे, ठीक है। और कांटेक्ट करने के बावजूद भी अगर आप इनका पैसा नहीं देते हैं तो फिर आपके साथ क्या होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपका जो zip pay later है उसको डीएक्टिवेट कर दिया जाएगा और डीएक्टिवेट करने के बाद दोस्तों आपके सिविल स्कोर को आपकी क्रेडिट हिस्ट्री सेंड कर दी जाएगी, जिसके ज़रिए आपका जो सिविल स्कोर है वो डाउन किया जाएगा और उसके बाद में दोस्तों आपकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, यानी कि आप किसी भी तरीके से कहीं पर लोन नहीं ले पाएंगे, ना आप बैंक में और ना ही किसी एप्लीकेशन के थ्रू। तो ये zip pay later की तरफ से आपके साथ हो सकता है। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप ऐसा ना करें, इनका पैसा खर्च करते हो तो ईमानदारी से वापस भी करना सीख लो, तो आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और लेट अगर आप करते हैं पेमेंट तो आपको क्या क्या चार्ज लगते हैं वो तो मैंने आपको बता ही दिए, ठीक है। आगे आपकी मर्जी, आपको जो करना हो कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम्स नहीं मुझे, मेरा काम तो बताना, मैंने आपको बता दिया। और मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो को लेकर के बहुत जल्दी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।